सेकंड सामदे वेच एक्स वाई ते एम एन जड़ियां हैंगे इंटरसेक्ट कार दिया पियां ओ ते इस ट्रेट लाइन्स हुन दियां इफ P O Y जड़ा हैगा ओ 90 डिग्री होवे ते फाइंड A and B ते A and B जी जड़ी हैंगे ओ भी रेशो देवेच्छा ते फाइंड C, C दा एंगल फाइंड करना जानिके एक्जेक्ट नियां A ते B दा ए रेशो देवेच्छा ते इट मींस 2X ते 3X असी लेट करांगे इनना प्लस एंगल P O Y जड़ा हैगा हो 90 डिग्री एक एंगल हैगा इद्र होन P O X आ इनन उपा बाद वेच लेने पहला पूरा P O X लेलेने या ते एदो में एक से ट्रेट लाइन ते बांदे पहें एंगल इटमी से इनना दो जड़ा वान इटी डिग्री होएगा तो सब तो प पियर P O X ते P O Y क्योंकि X Y से ट्रेट लाइन ते बांदे पहें ठीक है और P O X से फाइंड करना हैं P O Y हान नो 90 डिग्री गिवन हैं 90 डिग्री जड़ा इदर प्लस दा हैगा उदर जाके माइनस दा होजेगा P O X ते वैल्यू 90 डिग्री आगी होन P O X ते असी विख्षी है ते ओदे वेच A ते B दो एंगल बांदे पहें या असी P O X से जगह ते लिख सकते हैं A प्लस B ऐवला A ते B क्योंकि P O X ते वेच चार है या या एंगल ते जड़ी A दी वैल्यू और 2 रेश्यों दिस्यों इसका क्या अपन 2 X लिखांगे क्योंकि एक्जेक्ट नहीं या बी दी वैल्यू 3 ए 3 X लिखांगे इनन प्लस करने तो बाह साधे कोल आगया 5 X तो जड़ा 5 है एदर मल्टिप्लाई हो रहान 19 न जाके डिवाइड होवेगा जड़ी A एकसी वैल्यू ओ आगी 18 डिग्री हु जड़ा B है गाया ओ 3 X दे एकक्वल है एकसी वैल्यू 18 तो B दी वैल्यू 54 डिग्री आगी उस्तो बात होना ने साहनों सी एंगल फाइंड करनों क्या है तो ज़कर सी एंगल वालतियान दिये थे MN एकसे ट्रेट लाइन है मो एकस एकस ओन एंग्री दो में 180 डिग्री दे क्योंकि लीनेर पेरबान तापे ठीक है जीए अथ लिख सागेँ के एंग्ला मो ओ एकस ओ एन 180 डिग्री यह लीनेर पेर्शी का मो मो एकसी वैल्यू है कि B तो B ल CAP 54 डिग्री आ चुकी यह मों एकसी जगह ते यसी 54 डिग्री फीलकार लांगे एक्सो एन दी वैल्यू है की C ए ऐसी फाइंड करनी यहनों सी C उट्ट कार लमागे जड़ा 54 डिगरी यह दर प्लास दाया उदर जाके मानिस दा हो जेगा तो C डिगरी दान्स रागे